हाई गाईज वेलकल में तो माई चानल मैं हो सुगम और मेरे चानल पर फिर से एक बर आपका स्वागत है तो जी हाँ आज के जो टॉपिक है मेरा यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक है कि किस तरह से मैंने अपना वेट कम किया बaltet उसके बाद मैं उससे इस्टे रखती हूँ हमेशा मतलब के एक लाबल में रखती हूं कि वो कभी बढ़े ना तो आज मैं आप लोग कि साथ वही ट्रिक शियर करने वाली हूँ बहुत सी만 सी ट्रिक करने वाली हूँ आप मेंसे बहुत से लोग मुझसे कहते हैं कि मुझे डाइट प्लान दीजिए मुझे exercise बताए लेकिन सही बताए कि उनमें से कितनी लोग उस डाइट प्लान को follow करते हैं या फिर exercise regular करते हैं सच सच बताए कि हाथ खढ़ा करिये कि कितने लोग उसे दिल से फॉलो करते हैं, I think, 20% लोग ही फॉलो करते होंगे, हमेशा, मैं हमेशा की बात करे हूँ, एक जोस के साथ तो आप 10 दिन उसे जरूर करते हैं, लेकिन 11 दिन आप भी कहीं न कहीं आके, बहुत परिशान होके उसे छोड़ देते हैं, इसलिए इन सारी प्रॉब्लमों का solution आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ, यानि उन सारे problem का solution आज मैंने आपके लिए निकाला है, यानि कि इससे मैं अपने लिए भी follow करती हूँ, क्योंकि मेरे साथ भी हमेशा उस चीज़ को continue रखना नहीं हो पाता है, क्योंकि मेरे पास और बहुत सारे काम रहते हैं, जिसकी वज़े से मैं कभी-कभी नहीं यह सब follow कर पाती हूँ, तो इसलिए आज मैंने इसका बहुत अच्छा सा तोड़ निकाला है, कि किस तरह से आप अपना वेट बहुत अच्छे से manage करो और बहुत healthy air way में करो, तो इसमें 2-3 चीज़े ऐसी हैं, जिसे ध कि अपने ही। अपना बंद करण इसमें 2-3 चीज़े को सबस्awareरे, कर हम अपनी बॉड़ीय के लिए बनiron आपन अपनी कालूरीय को क्मदीय हैं, और हम इसमें कालूरीय के लिए अए दोपाश्य के लिए और energy दोपरत्रा की होती है हम energy के लिए खाना खाते है energy हमें किस टी से मिलती है एक तो काब से और दूसरा हमें मिलती है fat से और जो काब होता है वो instant source होता है energy के लिए मालीजी आपके body में कहीं भी fat है और मैं मैंन के चलती हूँ belly fat तो हमारी body उस belly fat को क्यों नहीं जब हम भूखे हो देए हम energy की जरॉत होती है तो वो हमारे body के part से क्यों नहीं fat लेती है क्योंकि हमने अपने mind को उस तरह से set रखा है कि वो जो है instant energy ले ना कि हमारी body के fat की अगर body के हमारे दिमाग को यह से पता चल जाए कि हमें अपनी body के ही part से fat की रूप में energy लेनी है जिससे क्या होगा हम slim होने लगेंगा हमारे belly fat जो है वो वहाँ से गलने लगेगा क्योंकि हमारा mind उस तरह से set होगा और वो हमारी body का ही part लेके उसे energy के रूप में convert करेगा जो भी fat है और जब fat बढ़न होगा तो जिसकी वज़े से हमारा weight loss बहुत अच्छे से होगा लेकिन आप सोच होंगे कि मैं इस तरह की बाते कर रही हूँ और यह सब कैसे possible है हमारी body को energy की जोथ होती है जब हम खाना खाते हैं carbs लेते हैं तो जिसकी वज़े से क्या होता है हमारी body में जो खाना जाके convert होता है insulin में और insulin convert करके उसको glucose में हमारी body को पूरे cells में भिषती है energy के रूज में convert करके और जो बच जाता है उसको fat के रूज में जाके store कर देती है तो वही हमारा वज़न जो है जिसकी वज़े से बढ़ जाता है तो अब हमें क्या करना है insulin हमारी body के लिए जितना जरूरी है उतना वो हानी कारग भी है यानि हमारे weight को बढ़ाने में उसका बहुत ही एहम रोल है और जब भी insulin level हाई जाएगा हम कभी भी weight loss नहीं कर सकती है तो हमारा जो आज का weight loss का पूरा method है वो सब कुछ इसी पर निर्भर है कि आपको अपना insulin level कम रखना है लेकिन किस तरह से रखना है वो अभी आगे मैं आपको बताऊंगी यानि मैं अब शुरू करने जा रही हूँ कि किस तरह से आपको आपका insulin level वो नीचे रखना है यानि कि insulin की हाई जब insulin हाई होगा तो आप कभी भी वेट लॉस नहीं करोगे तो आज मैं अभी आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से insulin को आपको लो रखना है और आपको वेट लॉस करना है देखें बहुत से लोग बोलते हैं कि हमें खाने के मील चोटी-चोटी 4-5 लेनी चाहिए 4-5 मील लेने से क्या होगा कि जब आप खाना खाऊगे आपका insulin level हाई हो जाएगा जब आप 2 घंटे के लिए रुकोगे insulin level नीचे आ जाएगा जैसे ही आपने 2 घंटे बाद खाया insulin level उपाचला गया पिट जैसे ही आपने नहीं खाया insulin level नीचे आप insulin level बढ़ रहा है घट रहा है तो इससे क्या होगा आपका weight loss नहीं होगा क्योंकि insulin level जादा quantity में बढ़ा हुआ है तो आपको क्या करना है आपको जो है fasting fasting, यह पे मैं आपको यह नहीं बहुं हम fasting के लिए कुछ टाइम लिए क्लिए क्लिए झाला है उस faster तुछ पार में ले सकते हो चार ले सकते हो without sugar ले सकते हो यानि पानि खुब क्वांटिक में ले सकते हो उसके बाद आप ने सुबह 8 बजे आके अपना ब्रेक्फास्ट किया तो आपने कितने गंटे की fasting की आपने आई इञेंग बारा गंटे की fasting की 24 गंटे होते हैं जिसमें 12 घंटे आपने फास्टीग की इससे क्या होगा इससे जो आपका है वो weight manage होगा घटे अभी भी नहीं अभी आपका weight manage होगा लेकिन weight loss करना है उनको 16 घंटे fast रखना है 8 घंटा खाना है तो इससे क्या होगा मालीजे आपने जैसे मालीजे आप break fast करते हो जब तक आपको सुबह भूप ना लगे बहुत से लो अब भूप नहीं लगती है तो आप 12 बजे तक मत खाओ उसके बाद आप क्या करिए उसके बाद खाना है स्टार्ट करिए 7-7 तक खाये फिर उसके बाद बंद कर दीजे फिर आप पुरा डाध फास्टिंग करिए और सुबह आके शाम को 7-7-8 बजे तक आप अपना डिनर फिनिश कर दो यानि कि अगर वेट लॉस करना है मालीजे वह यह फास्टिंग नहीं भी कर रहा है कर रहे हैं तो उनको 7-7 तक अपना जो डिनर है वह फिनिश करना है तो इस तरह से कोई भी आप एक प्लान कर लीजे मैंने आपको एक एक जामपल दिया है जैसे 12-8 आप खा इसे क्या होगा आपका इंसुलिन लेवल नीचे रहेगा और जो आपकी बोड़ी है वह आपकी ही बोड़ी के अंदर से फैट लेगा और जब आपकी बोड़ी को एनर्जी की उज्रत होगी तो वह आपकी ही बोड़ी में से फैट को निकालेगा और बोड़ी को एनर्जी मे और जब फैट के रूप में लेगा तब आपका वेट लॉस होगा आप स्लिम दिखोगे इससे क्या है वेट भी लॉस होगा इंच भी लॉस होगा बहुत हैं बहुत हैं बहुत हैं बहुत हैं अब 70-80 तो वो 6 आर की फास्टिंग करें और फीस्टिंग का पीरियद रखें वो 18 गंटे का रखें तो इससे क्या हो और तेजी से होगा और लेकिन एक चीज़ में जो बता रही हूं कि जो 6 गंटे और 8 गंटे उसमें आपको यह बहुत हैं और फास्टिंग में भी डिटॉक्स रिंग ले सकते हो लेकिन अगर आप उसमें चाय ले रहे हो तो विदाव शुगर लेनी है जैसे आप डाइट प्लान अपना कंटिन्यू कर रहे हो वही करो और जो भी पानी पी रहे हो वही करो तो इस तरह से आपको यह मैथ काम करना है वह 8 घंटे कर जिनको एक्स्ट्रीम वेट लॉस करना है वह 6 आर का जो है यानि की 18 घंटे का फास्टिंग रखें और फीस्टिंग पीरियद 6 घंटे का रखें तो इस तरह से आपका वेट लॉस बहुत अच्छे सा होगा इसमें आपका एक रुपय भी नहीं अगर आपका 3-4 किलो तक बजन नहीं जाता है तो आप मेरा नाम चेंज कर सकते हैं सुगम आइटिंग बहुत अच्छे नहीं आपको चेंज करनी की जुद नहीं पड़ेगी इस तरह से आप एक वीग में 4-5 किलो बजन बहुत तेजी से लॉस कर सकते हो अगर आप 18 घंटे का फास्टिंग लेके चलोगे और आइटिंग आप में से बहुत से लोग एक्साइ अगर यह बहुत जल्दी एक नए वीडियो के साथ अगर यह वीडियो पसंद आया हो तो भर बर के लाएटिंग लेके लेके उसे एनर्जी में आपको चाहिए और नहीं करनी चाहिए और किस तरह की डाइट प्लांस उसमें होते हैं तो मिलती हूँ बहुती जल्दी एक लाइक कर दीजिएगा अपने फ्रेयर्स के जाज शेयर कर दीजिएगा तब तेकी लिए बाबाई